उधारण साथ यदि x बराबर a cos theta rin b sin theta और y बराबर a sin theta धन b cos theta हो तो सिद्ध किजिए कि x की घाद 2 धन y की घाद 2 बराबर a की घाद 2 धन b की घाद 2 होता है हल दिया है x बराबर a cos θ फिर बी sin θ इसे हम समीकरण एक माल लेते है और y बराबर a sin θ रिण a sin θ धन b cos θ इसे हम समीकरण दो माल लेते हैं अब समीकरण एक वा दो समीकरण एक वा दो का वर्ग करने पर दो का वर्ग करने पर x की घाद दो बराबर कोश्टक में a cos θ रिण b sin θ कोश्टक बन की घाद दो उसी तरह से y की घाद दो बराबर कोश्टक में a sin θ धन b cos θ कोश्टक बन की घाद दो अब यह जो समीकरण उपर वाला x की घाद दो वाला समीकरण है इसको हम हल करेंगे तो x की घाद दो बराबर इस पे हम सरस्वमीकरण लगाएंगे a रिण b की घाद दो बराबर a का वर्ग धन b का वर्ग रिण दो a b तो इस तरह से हमें प्राप्त होंगा a की घाद दो cos की घाद दो θीटा धन b की घाद दो sin की घाद दो θीटा रिण दो a b a b cos थीटा cos थीटा गुण sin थीटा इसे हम समीकरण तीन माल लेते हैं उसी तरह से हमें y की घाद दो नीचे वली समीकरण का कहीं हम इसमें दायपक्ष में दायपक्ष में सरसमीकर का प्रयोक करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा y की घाद दो बराबर a की घाद दो sin की घाद दो θीटा धन दो a b sin थीटा sin थीटा गुड़ा cos थीटा इसे हम समीकरण चार मानते हैं अब समीकरण समीकरण तीन व चार को जोडने पर को जोडने पर जोडने पर हमें प्राप्त होंगा यहां इसका बायाँ पक्ष है x की घाद दो समीकरण तीन का बायाँ पक्ष है x की घाद दो और समीकरण चार का बायाँ पक्ष है y की घाद दो इसको जोड़ेंगे हम तो x की घाद दन y की घाद दो बराबर एक की घाद दो कॉस की घाद दो थीटा धन बी की घाद दो साइन की घाद दो थीटा रिण दो एबी कॉस थीटा गुणा साइन थीटा धन एक की घाद दो साइन की घाद दो थीटा धन बी की घाद दो कॉस की घाद दो थीटा धन दो एबी साइन थीटा गुणा कॉस थीटा हमें प्राप्त होता है यहां पर हम A की घात 2 को उभैनिश्ट निकालेंगे इन दोनों पदों से तो हमें कोश्टक के अंदर प्राप्त होंगा साइन की घात 2 थीटा धन कॉस की घात 2 थीटा उसी तरह से इन दोनों पदों में से B की घात 2 को उभैनिश्ट हम निकालेंगे तो कोश्टक के अंदर साइन की घात 2 थीटा धन कॉस की घात 2 थीटा और यहाँ पे रिन 2AB cos theta गुड़ा sin theta और धन 2AB sin theta cos theta कट जाएगा तो क्योंकि हम जानते हैं कि sin की घाथ 2 theta धन cos की घाथ 2 theta का मान एक होता है तो हमें प्राप्त होगा यहाँ पे A की घाथ 2 गुड़ा 1 तो A की घाथ 2 मिल जाएगा धन B की घाथ 2 है और इस का मान एक होता है तो धन B की घाथ 2 चुकि हम जानते हैं कि sin की घाथ 2 theta धन cos की घाथ 2 theta का मान एक होता है तो इस थरह से हमने सिद्ध कर दिया कि X की घाथ 2 धन Y की घाथ 2 बराबर A की घाथ 2 धन B की घाथ 2 इस तरह से हमने सिद्ध कर दिया कि X की घाथ 2 धन Y की घाथ 2 बराबर A की घाथ 2 धन B की घाथ 2 यह इस उधारन का हल है झाल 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 झाल